नमस्कार दोस्तों, मैं RohanSharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 11th of February 2022 के बारे में। 11 फरवरी 2022 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कहां पर आप सभी को सावधानी रखनी है, क्या चीजें आप सभी को करनी है और क्या करने से आप सभी को बचना है, इसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे अचूक उपाय के बारे में और एंजल नंबर के बारे में, जिसको करने से आप अपने इस दिन को और भी ज्यादा बेहतरीन यहाँ पर बना सकते हैं। 11th of February 2022 ये जो समय रहेगा शुक्रवार का दिन आप सभी के लिए काफी ज्यादा पॉजिटिव दिन, काफी ज्यादा अच्छा दिन यहाँ पर जाने वाला है। देखिए 11 नंबर जो है आपका मून का नंबर है, नंबर 2 आता है जो कि मून का नंबर है, और वीनस जो है यहाँ पर ये दिन का लॉर्ड बनता है। शुक्रवार का दिन, शुक्र का दिन, और दोनों ही सॉफ्ट एलिमेंट्स हैं। वैलेंटाइन डे का सीजन चल रहा है तो डेफिनेटली प्यार और मोहब्बत के लिए तो ये दिन काफी ज्यादा पॉजिटिव यहाँ पर जाने वाला है। गिले शिकवे दूर करके रिलेशनशिप में एक नई शुरुआत करने का मौका है, और यहाँ पर ये दिन आप सभी के लिए पुरानी चीजों को भूल करके आगे बढ़ने का भी एक कहीं ना कहीं रास्ता दिखाने की कोशिश करता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं करियर एस्पेक्ट पर। जॉब एस्पेक्ट पर देखा जाए तो करियर और जॉब के लिए दिन काफी ज्यादा अच्छा है, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं रहेगी, आराम से आपका दिन निकल जाएगा और जॉब में पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी, चीजें अच्छी देखने को मिलेंगी। ऑफिस में अगर कोई लड़ाई झगड़ा किसी के साथ हो रहा है या फिर कोई आर्ग्यूमेंट चल रहा है तो वो भी खत्म होता हुआ दिखेगा एंड एक स्मूथ तरीके से आज का आपका दिन निकल जाएगा। बिजनेस पर्सन्स के लिए भी यहाँ पर दिन ठीक जाता है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी। बिजनेस में भी आपको ग्रोथ देखने को यहाँ पर मिल सकती है और एक अच्छे लेवल पे बिजनेस में आप अपने आप को आगे लेकर के जा सकते हैं। आज के दिन शेयर मार्केट में फ्लक्चुएशन यहाँ पर देखने को मिल सकता है। 12 बजे के बाद का जो मार्केट रहेगा वो कहीं ना कहीं अप डाउन वाला रहेगा, थोड़ा सा नेगेटिव मार्केट यहाँ पर जा सकता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको लॉस ना हो जाए किसी भी तरह से, आप मार्केट के अंदर ब्लॉक ना हो जाए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। इसके अलावा हेल्थ इश्यूज में अगर बात करें हम, हेल्थ आपका ठीक रहेगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी, एक थोड़ा सा पॉजिटिव एनवायरनमेंट रहेगा, मन खुश रहेगा और आप भी थोड़ा सा अच्छा महसूस करते हुए नजर आएंगे। तो ये भी एक काफी ज्यादा अच्छी चीज देखने को मिलेगी। इसके अलावा जैसे मैंने कहा रिलेशनशिप के लिए डेफिनेटली दिन बहुत ही ज्यादा अच्छा है। रिलेशनशिप आज आपका इंप्रूव होता हुआ दिखाई देता है, एक अच्छे लेवल पे आप अपनी रिलेशनशिप को स्टेबल कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी आज के दिन में नहीं दिखाई देती। तो ओवरऑल ऑल द एस्पेक्ट में आज का ये दिन आपका बड़े आराम से निकलता हुआ दिखाई देता है और आपको भी मन को शांत रखना है, अपने आप को रिलैक्स रखना है और अपने दिन को निकालने की कोशिश करनी है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा।
देश और दुनिया की अगर यहाँ पर बात करें तो देश और दुनिया में थोड़ा सा फ्लक्चुएशन यहाँ पर देखने को जरूर मिलता है। स्पेशली अभी जो ये एक कंट्रोवर्सी जो चल रही है उसमें थोड़ा सा नेगेटिव एनवायरनमेंट यहाँ पर क्रिएट होता हुआ दिखाई देता है, या फिर क्योंकि डायरेक्शन भी जो आप देखिए साउथ डायरेक्शन बनता है यहाँ पर, और दूसरी चीज़ की महिलाओं का इन्वॉल्वमेंट है इसमें कहीं ना कहीं, तो इसीलिए थोड़ा सा कंट्रोवर्सी में कुछ और मिर्च मसाला या तड़का लगते हुए दिखता है, तो थोड़ी सी ट्रबल यहाँ पर देखने को मिल सकती है, इसके पूरे पूरे चांसेस हैं यहाँ पर। इसके अलावा देखा जाए तो आरबीआई की तरफ से, सेबी की तरफ से या फिर मनी मैटर्स में बैंक की तरफ से कोई स्टेटमेंट देखा जा सकता है, कोई अनाउंसमेंट देखा जा सकता है, इसके भी पूरे पूरे चांसेस यहां पर बनते हैं। इसके अलावा ओवरऑल देखा जाए कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रहेगी। हाँ, मौसम में फ्लक्चुएशन थोड़ा सा देखने को मिलेगा, तो मौसम के कारण से थोड़ा सा वेदर में जैसे कि गर्मी सर्दी मिक्स हो गई, धूप चली गई, कुछ इस तरह का एनवायरनमेंट यहाँ पर देखने को जरूर दिखाई देता है। राशि के लिहाज से अगर देख लिया जाए तो वृषभ राशि वालों के लिए दिन काफी ज्यादा अच्छा है, कोई दिक्कत नहीं है। कर्क राशि वालों के लिए भी दिन काफी ज्यादा अच्छा है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। और यहां पर देखा जाए तो वृश्चिक राशि और धनु राशि वालों के लिए भी दिन पॉजिटिव है, कहीं नेगेटिव चीजें यहां पर नहीं दिखाई देती। इसके अलावा यहां पर बात करें नंबर्स के बारे में तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पांच, नंबर छह और नंबर सात वालों के लिए दिन काफी ज्यादा पॉजिटिव दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में यहां पर बात कर ली जाए तो अल्फाबेट्स में A, B, M, L, P, R, S और वी, आप सभी के लिए दिन यहां पर काफी ज्यादा अच्छा आता है, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं दिखाई देती। चलिए अब बात कर लेते हैं यहां पर अचूक उपाय के बारे में और एंजल नंबर के बारे में, जिसको करने से आज आपका ये दिन और भी ज्यादा अच्छा जा सकता है। उससे पहले अगर आपका जन्मदिन है या फिर आपकी एनिवर्सरी है या फिर आपके जीवन का कोई विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। यही प्रार्थना करता हूं कि आपका दिन शानदार रहे, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी आपको देखने को ना मिले। अगर आज आपका जन्मदिन है तो ये जो दिन है ये आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा जाएगा, प्लस साथ ही साथ ये जो साल है ये पूरा साल आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहता हुआ दिखाई देता है। अगर आपकी शादी की एज है तो डेफिनेटली इस साल आपकी शादी के योग प्रबल बनते हैं और आपकी शादी भी आराम से हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं रहेगी। एंड इसके अलावा आप रिलेशनशिप में भी अपने साल को अच्छा निकाल पाएंगे, करियर में भी आपको ग्रोथ मिलती हुई नजर आएगी, फाइनेंशियली कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी और कुछ नई चीजें करने को आपको जरूर मिलेगी इस साल। उम्मीद करता हूं कि साल आपका शानदार जाए, कोई दिक्कत कोई परेशानी ना हो और आपकी सारी मुसीबतें दूर हो जाए। चलिए अब बात कर लेते हैं सबसे पहले एंजल नंबर के बारे में। आज का जो एंजल नंबर रहेगा नोट कर लीजिएगा फटाफट से। आज का जो एंजल नंबर है वो है थ्री सिक्स टू वन। बहुत ही ज्यादा अच्छा नंबर है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, आप सभी के लिए ग्रोथ का नंबर है और आप सभी को यहां पर फायदा मिलता हुआ नजर आएगा। बस थोड़ा सा आपको अपने आप को बैलेंस करना है। आज के दिन क्या करेंगे, व्हाइट पेपर लीजिएगा, लाल कलर से इस नंबर को लिख दीजिएगा और अपने साथ रखिएगा, या फिर दिन में दो से तीन बार देखने की कोशिश करिएगा। बहुत ज्यादा अच्छा रिजल्ट यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा।
चलिए अब बात कर लेते हैं वैदिक उपाय के बारे में। काफ़ी बार ऐसा होता है कि एक छोटा सा उपाय आपके दिन को बना देता है, आपके दिन को परेशानियों से मुक्ति दिला देता है और आपको अच्छे डायरेक्शन में लीड करने की कोशिश करता है। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, वैदिक उपाय आप जिस कंट्री में रहते हैं उसी कंट्री के अकॉर्डिंग, टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग आपको करना है। आपको india का टाइम फॉलो नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। आज जो जो उपाय आपको करने हैं, सबसे पहला उपाय देखिए, आज का जो दिन है ये रेस्पेक्ट का दिन है, ये मोटिवेशनल दिन है और साथ ही साथ अपने मन को खुश करने का दिन है। इसीलिए आपको बड़ों को रेस्पेक्ट देनी है, आपको अपने आप को मोटिवेट करना है और आपको वो सारे काम करने हैं जो आपको अच्छे लगते हैं। आज मूवी देखना चाहते हैं, काफ़ी लंबे अरसे से मूवी नहीं देखी, थोड़ा टाइम निकालिए, अपनी पसंद की मूवी देखिए। बुक्स पढ़ना चाहते हैं, काफ़ी लंबे समय से बुक नहीं पढ़ी, थोड़ा टाइम निकालिए, बुक पढ़ने की कोशिश करिए। अपनी पसंद का खाना खाने की कोशिश करिए, चाहे बाहर से ऑर्डर करें चाहे घर पर बनाएं, बट कोशिश वो करिए कि जो आपको अच्छा लगे वो आप करें, तो उससे आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इसके अलावा आज के दिन जिस पानी से आप स्नान करते हैं उस पानी में हल्का सा कच्चा दूध, वाइट मिल्क मिला के आप स्नान कर लीजिए, उससे भी आपको अच्छा फायदा देखने को मिलेगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी यहाँ पर नहीं आएगी। एक और आपको चीज़ करनी है यहाँ पर आज के दिन में, अगर आप छोटे बच्चों को, स्पेशली गर्ल्स को, अगर कुछ खाने के लिए दे पाएँ, चॉकलेट्स या कुछ भी मीठा खाने के लिए दे पाएँ, तो वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। एंड आप एक काम विशेष ध्यान रखिएगा आज के दिन में कि कोई भी इंपॉर्टेंट काम अगर आज आप करने वाले हैं तो किसी के साथ शेयर ना करें। जितना आप डिस्क्लोज करके किए बिना काम करेंगे उस काम के सक्सेस होने के चांसेस आपके उतने ही ज़्यादा रहेंगे। उम्मीद करता हूं कि आप इसी तरह से आगे बढ़ेंगे, अपने काम को आराम से करने की कोशिश करेंगे और अपने दिन को अच्छा बनाने की कोशिश करेंगे। उम्मीद करता हूं कि वीडियो भी अच्छा लगेगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे ज़रूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा अगर कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।